गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, अगर आप क्लास 5 में पढ़ते हैं, कक्षा 5 में पढ़ते हैं और आप जवाहर नवोदय विद्यालय एंट्रेंस एग्जाम 2023 की तैयारी करना चाहते हैं तो फिर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करके 2023 की अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि इस वर्ष 2023 में कैसा पेपर आने वाला है इस पेपर को देखकर आप समझ जाएंगे। ठीक है, तो हमारे पास एक पेपर है जो कि हम इसको सॉल्व करने वाले हैं, तो फिर आप सब वीडियो में अंत तक बने रहिए। इस वीडियो को अगर आप पूरा देख लेते हैं, अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तो फिर आप जवाहर नवोदय विद्यालय में, जवाहर नवोदय विद्यालय में आपका 20% आराम से आ जाएगा। ठीक है, अगर आप इसको पूरा देख लेते हैं तो आपका 20% बन जाएगा, क्योंकि ऐसा ही पेपर आता है। ठीक है, ऐसे ऐसे ही प्रश्न आएंगे, बस खाली थोड़ा थोड़ा सा प्रश्न मतलब इधर उधर चेंजेस रहेंगे, थोड़ा बहुत चेंजेस रहेंगे, मतलब ऐसे ही आते हैं प्रश्न। तो चलिए हम ज़्यादा इधर उधर की बातें ना करते हुए अपने प्रश्नों की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा है निर्देश प्रश्न 1 से 4 तक। यहाँ पर प्रश्न में लिखा है निर्देश 1 से 4 तक। यहाँ पर प्रत्येक प्रश्न में 4 आकृतियाँ ए, बी, सी और डी के रूप में दी गई है। इन 4 आकृतियों में से 3 आकृतियों में कोई समानता है एवं एक आकृति भिन्न है। भिन्न आकृति का पता लगाइए और उस सही आकृति को क्रमांक को उत्तर पुस्तिका में प्रत्येक प्रश्न संख्या के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो <clears throat> चलिए हम आपको एक यहाँ पर देखिए, ये आपका प्रश्न हो गया। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर 1 है, तो इसमें से सबसे अलग आकृति आपको पहचाननी है। जैसा कि अभी प्रश्न में लिखा है भिन्न आकृति, भिन्न भिन्न आकृति मतलब तीन आकृति, तीन आकृति कुछ हद तक समान रहेंगी, मतलब एक सबसे आ, जो आकृति रहेगा वह सबसे अलग आकृति होगी। समझ रहे हैं आप, वह सबसे अलग आकृति होगी। तो इसमें सबसे अलग आकृति कौन सी है आपको बतानी है अपने उत्तर पुस्तिका में। तो आपका देखिए उत्तर पुस्तिका वहाँ पर ऐसा मिलेगा। ठीक है, जो आपका सही रहेगा वही आपको जवाब देना है। जैसे कि मान लीजिए हमारा यहाँ पर प्रश्न नंबर 1 है, तो यहाँ पर प्रश्न नंबर 1 हो गया। प्रश्न नंबर दूसरा है तो प्रश्न नंबर यहाँ पे दूसरा, यहाँ पर नंबर वाइज डाला रहेगा। जैसे कि आपका 1 से 80 प्रश्न पूरे रहते हैं पेपर में, तो आपको नंबर वाइज आपके 80 प्रश्न रहेंगे। देख सकते हैं यहाँ पर ये 80 प्रश्न तक रहेंगे। अगर एक का मान लीजिए बी सी वाला सही है तो यहाँ पर सी में टिक करेंगे ऐसे। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए एक का कौन सा सही होगा, यहाँ पर ये सी वाला सही होगा। देखिए बहुत से छात्र ऐसे प्रश्न में देखिए कंफ्यूज होते हैं। आपको लग रहा होगा कि ए सही होगा, डी सही होगा या फिर बी सही होगा, मगर इसमें सही कौन सा है? सही है सी वाला। क्यों सही है, चलिए इसको भी हम आपको अच्छे से समझा देते हैं। तो यहाँ पर देखिए बड़ा वृत्त बना है, छोटा वृत्त बना है और इस साइड बड़ा वृत्त बना है। अब देखिए यहाँ पे बड़ा त्रिभुज बना है, यहाँ पर छोटा त्रिभुज बना है। ठीक, और इसमें क्या है, चतुर्भुज बना है। इसमें भी देखिए चतुर्भुज बना है, मगर इसका साइज तो देखिए साइज देखिए, मतलब सेम टू सेम होना चाहिए। जैसे, जैसे ये बना है वैसे ही ये बना है, जैसे ये बना है वैसे ही ये बना है चित्र, जैसे ये बना है मगर ये वैसा नहीं दिख रहा है, ऐसे जैसा छोटा है मगर ऐसा नहीं दिख रहा है। ये वाला इसका जो लाइन है वह छोटा है, जिस जितना इसका लंबाई है उतना इसका चौड़ाई भी है। तो उसी प्रकार से अगर ये भी होता छोटा में भले ही चित्र इसका बना होता, मगर ऐसा होता तो सही होता। मगर ये देखिए, आप इसको देखकर समझ रहे होंगे कि ये सबसे अलग दिख रहा है। ये जो बना है छोटा वाला भाग ना, इसके समान नहीं है। तो यहाँ पर देखिए ये छोटा है, ये बड़ा है, मतलब इसके जैसा ही बना है चित्र, फिगर, ठीक है, इसके जैसा ही चित्र ये बना है। उसी प्रकार से इसके जैसा भी बनना चाहिए, लेकिन मगर इसके जैसा ये बना ही नहीं है, ये अलग बना है। इसलिए सी वाला सबसे अलग आकृति है। ये सभी समान आकृतियाँ हैं, बस सी वाला सबसे अलग है। इसलिए इसका उत्तर कौन सा होगा, इसका सी वाला होगा। तो अपने ओ एम आर में यहाँ पर अपने उत्तर पुस्तिका में क्या भरेंगे, ये सी वाला भरेंगे। प्रश्न नंबर एक का सी वाला। तो इसको आप काला कर देंगे। हमने रेड पेन लिया है तो हमने रेड से इसको भर दिया है। तो आपको रेड पेन का प्रयोग नहीं करना है, आपको नीला या फिर काले पेन का प्रयोग करना है। और जेल पेन का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना है, आपको बॉल पेन का प्रयोग करना है, ठीक है। अगर आपको ऐसा वाला पेन मिल जाता है तो आप इसी से भरें, ठीक है। तो चलिए अब आगे के प्रश्नों की तरफ अब हम चलते हैं। तो देखिए कंफ्यूज मत नहीं होइएगा, जब आपको पेपर मिलेगा ना तो वहाँ पर बहुत से छात्र कंफ्यूज होंगे, समझ में नहीं आएगा कि कौन सा सही करें और कौन सा गलत करें। गलत सलत अपना जो मन किया वही करके चले आते हैं पेपर में, मगर आपको थोड़ा सा ध्यान से काम करना होगा वहाँ पर। तो यहाँ पर चलिए अब हम चलते हैं दूसरे प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पर दूसरे का देखिए कौन सा सही होगा, तो यहाँ पर दूसरे का भी देखिए सी वाला सही होगा, दूसरे का भी सी वाला सही होगा। क्यों सही होगा? क्योंकि यह सबसे अलग आकृति है। जानते हैं क्यों? इसको आपको थोड़े से समझने की आवश्यकता है। समझने से पहले क्या आप बस बता सकते हैं कि इसमें से कौन सी आकृति सही होगा, या फिर सी वाला सही है तो क्यों सही है, आप बता सकते हैं? नहीं बता सकते हैं आप। चलिए हम आपको समझा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है, ये वृत्त, बस आप इसको वृत्त को पहचानिए। ये जब भी है सब में ऊपर के साइड में है, मतलब इसका जो मुख है इसका ये मुख है, ठीक, ये आप समझ लिए। तो इसके इसके ऊपर के साइड में है ये वृत्त। इसमें भी देखिए इसके मुख वाले सामने, मतलब ऊपर नीचे वाले में है। अगर इसका मुख नीचे वाले में है तो ये वृत्त भी नीचे वाले में है। इसमें भी देखिए इसका मुख ऊपर की तरफ है तो ये भी वृत्त ऊपर की तरफ ही है, जबकि इनका मुख ऊपर की तरफ है इधर में, तो इसका इसमें वृत्त क्या है, नीचे की तरफ है, इसलिए ये वाला सबसे अलग आकृति है। अभी आपको देखिए समझ में आया होगा, जैसे हमने समझाया है आपको ऐसे आपको एकदम ईजिली तरीके से समझ में आ चुका होगा। तो चलिए आगे के प्रश्नों की तरफ हम चलते हैं। ये भी आपको समझ में आ गया। देखिए सब में ऊपर की तरफ है, ये इसमें नीचे की तरफ है वृत्त। सब में वृत्त ऊपर की तरफ है, इसमें भी देखिए वृत्त ऊपर की तरफ है, इसमें वृत्त ऊपर की तरफ है, इसमें नीचे की तरफ है, इसलिए ये वाला सबसे अलग आकृति है, ठीक। चलिए आगे के प्रश्न की तरफ चलते हैं, प्रश्न नंबर तीसरे की तरफ। तो अब देखिए यहाँ पर तीसरा वाला, इसे भी देखिए थोड़ा सा आपको समझने की आवश्यकता है कि इसमें कौन सी सही आकृति है।
तो तीसरे का देखिए कौन सा सही होगा, <clears throat> यहाँ पर देखिए तीसरे का जो सही होगा वह डी वाला सही होगा। क्यों सही होगा, चलिए हम आपको ये भी समझा देते हैं। तो देखिए यहाँ पर एक आकृति बना है, इसके अंदर कुछ चित्र बना है, ठीक, और इसमें भी देखिए कुछ ना कुछ आकृति बना है और बीच में मतलब कि कुछ ना कुछ मतलब है, बिंदु बन रहा है। इसमें भी देखिए चित्र बना है, इसमें भी इसके अंदर देखिए कुछ भी नहीं है, बस खाली ऐसे ऊपर ऊपर की तरफ लाइन खींचा गया है, समझ रहे हैं आप। इसलिए ये सबसे अलग आकृति है, मतलब इसके बीच में खाली है, बस एक ही चित्र मतलब बना है मगर बीच में एकदम खाली दिख रहा है, इन सब में कुछ ना कुछ भरा है, ऐसे आप समझ लीजिए इसको। इसलिए ये वाला सबसे अलग आकृति है। ये थोड़ा सा आपके लिए कठिन हो सकता है, समझ रहे हैं आप। ये जो प्रश्न नंबर तीसरा है आपके लिए थोड़ा सा कठिन होगा, बस इसको थोड़ा सा शांत दिमाग से समझेंगे तो ये वाला सबसे अलग आकृति है, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर चौथे की तरफ। तो अब यहाँ पर आपको देखिए बताना है कि कौन सा सबसे अलग आकृति है। तो यहाँ पर देखिए सबसे अलग आकृति जो है वो हमारी, इसको भी देखिए थोड़ा सा समझना होगा आपको। तो प्रश्न नंबर हमारा है चार। तो चौथे का जो सही होगा वह देखिए डी वाला सही होगा, जैसे ऊपर है वैसे नीचे भी है, चित्र जैसे ऊपर में बना है इसके वैसे ही नीचे में बना है, जबकि सब में चित्र एक ऐसे ऐसे बना है तो इसमें ऐसे बना है, इसमें ऐसे बना है तो उसमें वैसे बना है, इसमें देखिए ऐसे ऐसे है और इसमें देखिए खड़ा है, मतलब सभी में खड़ा है, इसमें भी खड़ा पाई की तरह है, इसमें भी खड़े की तरह है, ठीक है। सब, सब में देखिए दो दो पिलर खड़े हैं, इसमें भी देखिए दो पिलर खड़े हैं, इसमें भी दो पिलर खड़े हैं, जबकि इसमें खड़े पिलर नहीं है, बेड़िया में है पिलर, समझ रहे हैं आप। I hope कि आपको ये भी समझ में आ चुका होगा, चौथा भी समझ में आपको आ चुका होगा, मतलब पहला अध्याय आपका क्लियर हो गया। तो चलिए चलते हैं हम अपने दूसरे अध्याय की तरफ, यानी दूसरे खंड की तरफ। पहला खंड आपको समझ में आ चुका होगा, चार प्रश्न जो कि थे ये सारे समझ में आपको आ चुके होंगे, बस थोड़ा सा आपके लिए ये तीसरा वाला कठिन रहा होगा। चलिए चलते हैं हम अपने खंड दूसरे की तरफ। चलिए अब हम अपने आ चुके हैं खंड दूसरे की तरफ। तो यहाँ पर इसके हम निर्देश को सबसे पहले पढ़ेंगे, फिर उसके बाद इसको हम हल करेंगे। तो यहाँ पर निर्देश लिखा है प्रश्न पाँच से आठ तक, प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर एक समस्या आकृति, प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर, ये आपका दायां हो गया और ये आपका बाईं ओर।
आकृति दी गई है, चार उत्तर आकृतियां ए बी सी और डी। तो आपका ये उत्तर आकृति हो गया और ये आपका ये समस्या आकृति हो गई। समझ में आ गया, ये आपका समस्या आकृति हो गई और ये आपका उत्तर आकृति हो गया। दी गई है उस आकृति को चुनिए जो कि समस्या आकृति में दिए गए टुकड़ों से बनाई जा सकती है। सही उत्तर को चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो आपका जो सही रहेगा उसमें आपको अपने उत्तर, उत्तर पुस्तिका में आपको काला करके उत्तर देना है। तो जैसे कि मान लीजिए हमारा प्रश्न नंबर यहाँ पर पांचवा है, तो पांचवे का अगर ए सही रहता है तो ए में टिक करेंगे या फिर बी में टिक करेंगे, जो आपका सही लगेगा। छठे का मान लीजिए बी सही है तो बी में टिक करेंगे, ए सही है तो ए, सी सही है तो सी। ठीक है, ये आपको समझ में आ चुका है। चलिए तो हम इसको हल करते हैं। तो यहाँ पर अब ये पांचवे का, तो प्रश्न नंबर पांचवे का कौन सा सही होगा, चलिए अब हम आपको इसको भी समझा देते हैं अच्छे से। तो देखिए इसको समझने का एक सरल तरीका मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि प्रश्न में लिखा था उसी प्रकार से हम आपको बता रहे हैं। ये सभी जो टुकड़े हैं जुड़कर इनमें से कौन सी आकृति बनेगी वही आपको ढूंढना है। समझ गए आप? ये जो आकृतियां हैं एक दो तीन चार, चारों मतलब ये आपको चित्र दिए हैं, टुकड़े हैं, ये सब जब जुड़ेगा तो इसमें से कौन सी आकृति बनेगी वही आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर पांचवा, क्या ए में आकृति है? देखिए ए में तो आकृति नहीं है, ठीक है। यहाँ पर देखिए बी में है, ठीक है। बी में देखिए ये वाली आकृति ये है, ये वाली आकृति ये है, और ये वाला आकृति ये है, और ये वाला आकृति ये है। I hope कि आपको ये समझ में आ चुका होगा, ठीक है। तो वही वैसे ही आपको इसमें भी ढूंढनी है। तो इसमें भी चलिए अब हम ढूंढते हैं। तो इसका कौन सा सही है आपको समझ में आ गया ना। पांचवें का देखिए ये फिर बी वाला सही है, ठीक। और इन सब में जब ढूंढेंगे तो आपको नहीं मिलेगी आकृति। चलिए आगे चलते हैं अब हम। यहाँ पर देखिए छठवें का जो सही होगा वह डी वाला सही होगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए छठवां, ये वाली आकृति ऊपर में है और आपकी ये आकृति यहाँ पर है, ठीक। और ये आकृति आपकी इसके बीच में है और ये आकृति आपकी इस साइड में है। क्लियर हो गया आपको? चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर सातवें की तरफ। तो अब आपको सातवें में ढूंढने हैं। तो सातवें का कौन सा सही होगा? यहाँ पर देखिए सी वाला सही होगा।
सी वाला सातवें का सही होगा। ये आकृति देखिए यहाँ पर है और ये आकृति यहाँ पर है और ये आकृति यहाँ पर देखिए है और ये लास्ट वाली आकृति आपकी यहाँ पर है। I hope कि आपको प्रश्न नंबर सातवां भी क्लियर हो गया होगा। चलिए चलते हैं अपने प्रश्न नंबर आठवें की तरफ। तो आ जाता है अब हमारा प्रश्न नंबर आठवां। तो आठवें का देखिए जो सही होगा वह ए वाला सही होगा। तो इसको भी हम आपको दिखा देते हैं। ये वाली आकृति यहाँ पर है और ये वाली आकृति, ये वाली आकृति आपकी यहाँ है और ये वाली आकृति, ये वाली आपकी आकृति देखिए यहाँ पर है, ठीक है। और ये, ये वाली आकृति आपकी यहाँ पर है और ये वाली आकृति आपकी यहाँ पर है, ठीक है। ये भी आपको समझ में आ चुका होगा। तो स्टूडेंट देखिए ये सब सरल सरल सब्जेक्ट हैं, ये सभी सरल सब, सब, मतलब कि सरल ये क्वेश्चंस हैं जो आपके एक से लेकर पूरे आठ तक हैं, सारे सारे ही सरल क्वेश्चन थे। चलिए चलते हैं अब अपने प्रश्न नंबर खंड आगे की तरफ, यानी प्रश्न नंबर नौवें की तरफ। अब देखिए हमारा आ गया खंड तीसरा। यहाँ पर आपका खंड तीसरे में दिया गया है प्रश्न नौ से बारह तक, यानी नौ से बारह तक इसमें भी चार प्रश्न रहेंगे, ठीक है। तो चलिए खंड तीसरे के प्रश्नों को हम पढ़ना स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद इसके प्रश्नों को हल करेंगे। तो यहाँ पर इसके ये प्रश्न दिए गए हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर निर्देश लिखा है, प्रश्न नौ से बारह तक प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर एक समस्या आकृति दी गई है और दाईं ओर चार उत्तर आकृतियाँ ए, बी, सी तथा डी के रूप में दी गई है। उस उत्तर आकृति का पता लगाइए जो पूर्णतः प्रश्न आकृति के सामने है और उसके क्रमांक को उत्तर पुस्तिका में प्रत्येक प्रश्न संख्या के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो यहाँ पर जो आपका प्रश्न नंबर नौ है, ये जो आपका प्रश्न नंबर नौ है, इसका जो सही होगा वह हमारा ये बी वाला सही होगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसके समान आकृति इनमें खोजनी है। वही लिखा है ना कि बाईं ओर समस्या आकृति दी गई है जो पूर्णतः समान हो। देखिए यहाँ पर लिखा है ना, आकृति पूर्णतः समान है, इसके समान जो आकृति है वही आपको ढूंढकर पता लगानी है और अपने प्रश्न में जो है कि भरना है। चलिए अब हम प्रश्न नंबर दसवें की तरफ चलते हैं।
तो यहाँ पर अब आ जाता है हमारा प्रश्न नंबर दसवां। तो इसके समान कौन सी आकृति है? प्रश्न नंबर दसवें के समान कौन सी समान आकृति है? तो इसके जो समान आकृति है दसवें का, वह देखिए यहाँ पर ये ए वाली है, ए वाली इसके समान आकृति है। चलिए चलते हैं अपने प्रश्न नंबर ग्यारह की तरफ। तो ग्यारह का भी देखिए इसके समान ए वाली आकृति है। और अगर हम बारह की बात करें तो यहाँ पर बारह में ये बी वाली आकृति है, बी वाली इसके समान आकृति है। आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। I hope कि आपको ये तीसरा खंड समझ में आ चुका होगा। चलिए चौथे खंड की तरफ चलते हैं और यहाँ पर इसके प्रश्नों को पढ़ लेंगे, फिर इसको हम अच्छे से हल करेंगे। तो यहाँ पर खंड चौथा है, इसके निर्देश को पहले हम पढ़ेंगे। निर्देश प्रश्न तेरह से सोलह तक प्रत्येक प्रश्न में बाई, बाई तरफ एक, बाई तरफ एक समस्या आकृति दी गई है और दाईं तरफ चार उत्तर आकृतियां ए, बी, सी और डी दी गई है। उस आकृति को चुनिए जो समस्या आकृति का ठीक दर्पण प्रतिबिंब हो। जब दर्पण को एक्स वाई पर रखा गया हो, सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोली को काला करके उत्तर दें। तो हमने आपको उत्तर पुस्तिका में दिखा दिया है कि आपको कैसे, आपका अगर तेरहवा का सही होता है बी तो आपको बी काला करना रहता है, सोलहवा का सी सही रहता है तो सी करना रहता है, इसी प्रकार से आपको करना था। तो दर्पण प्रतिबिंब आप समझ रहे हैं, अगर आपको इसको दर्पण में रखेंगे तो आपको कैसा दिखेगा, इनमें से वही आपको बताना है। तो देखिए दर्पण वाला ये थोड़ा सा कठिन हो सकता है आप सबके लिए, जो जो नए छात्र हैं उनके लिए थोड़ा सा सब्जेक्ट कठिन हो सकता है। तो इसको ध्यान से जब समझेंगे तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो एक दर्पण, दर्पण माने क्या होता है जानते हैं आप? दर्पण मतलब कि कभी आपने बस को देखा है, बस के अंदर देखेंगे कि लिखा कुछ और रहता है, बा-, बाहर, बाहर कुछ और दिखता है हमें, और अंदर से देखेंगे तो वो उल्टा दिखेगा हमें। कभी आप ब-, ब-, बस में ट्रैवलिंग करते हुए जाते हैं, ट्रैवलिंग करते हैं तो बस के अंदर से दर्पण में देखिए, अंदर लिखते हैं कि हमें इस जगह जाना है, तो उस जगह का नाम लिखा रहता है। जब आप अंदर बैठ जाएंगे बस के तो उस कांच पर देखेंगे तो वो आपको उल्टा दिखेगा, समझ रहे हैं आप? तो यही दर्पण प्रतिबिंब आपको एक्स वाई दर्शाया गया है। तो <clears throat> वही चीज़ आपको समझनी है।
तो यहाँ पर देखिए जो हमारा प्रश्न नंबर तेरह है, तो इसका देखिए यहाँ पर जब दर्पण में देखेंगे तो ये सी वाला सही दिखेगा, ये सी वाला सही है। और अगर हम चौदह की बात करें तो प्रश्न नंबर चौदह का जो सही होगा, चौदह का भी देखिए यहाँ पर ये सी वाला सही है। दर्पण में जब आप इसको देखेंगे तो ऐसा दिखेगा। तो आपको तेरह चौदह प्रश्न समझ में आ रहा होगा, थोड़ा बहुत नहीं आता है तो आप एक दर्पण लीजिए। दर्पण समझ रहे हैं, दर्पण का मतलब होता है कांच। तो ऐसा कांच लीजिए जो आगे से देखने पर दिखे और पीछे से देखने पर दिखे। उस पर आप चाक से लिखिए, चाक से आप ऐसा चित्र बनाइए। चित्र बनाकर उसको पहले सीधा तरफ से देखिए, फिर उल्टा तरफ से करके देखिए, फिर आपको समझ में आएगा कि उसमें कैसा लिखा है। ठीक है, तब आप ये आपको समझ में आ जाएगा। ये दर्पण वाला आपको अध्याय आपके लिए क्लियर हो जाएगा। चलिए चलते हैं आगे के प्रश्न की तरफ। अब हम आ चुके हैं अपने प्रश्न नंबर पंद्रह की तरफ। तो यहाँ पर जो ये दर्पण प्रतिबिंब वाला प्रश्न है यह थोड़ा सा कठिन है आप सबके लिए, लेकिन आप समझेंगे तो ये समझ में आएगा आपको। ठीक है, तो यहाँ पर जो पंद्रह का है वह सी वाला है। ठीक है, इसको जब आप दर्पण में देखेंगे ऐसा है, दर्पण में देखेंगे तो आपको ये ऐसा दिखेगा। दर्पण में आप इसको ऐसा मतलब बनाएंगे चित्र ना, तो आप सामने से देखेंगे तो आपको ये ऐसा दिखेगा। चलिए चलते हैं अपने सोलह में, और यहाँ पर प्रश्न नंबर आता है हमारा सोलह। तो सोलहवें का कौन सा सही होगा, यहाँ पर देखिए बी वाला सही होगा। I hope कि आपको ये प्रश्न दर्पण प्रतिबिंब वाला समझ में आ चुका होगा। चलते हैं अब आगे के प्रश्न की तरफ। तो यहाँ पर इसको भी देखिए थोड़ा सा समझना होगा। तो यहाँ पर खंड हमारा आ जाता है पांचवा। ठीक है, तो इसके निर्देश को हम पढ़ लेते हैं। यहाँ पर, यहाँ पर लिखा है निर्देश प्रश्न सत्रह से बीस तक। प्रत्येक प्रश्न में बाईं तरफ एक समस्या आकृति दी गई है। इस आकृति का एक भाग गायब है, दाईं तरफ दी गई है ए, बी, सी और डी। उत्तर आकृतियों को देखिए, उस आकृति को ढूंढिए जो बिना अपनी दिशा बदले समस्या आकृति के गायब भाग में इस तरह ठीक बैठती है कि समस्या आकृति का पैटर्न पूरी तरह बन जाता है। सही उत्तर चुनकर उस क्रमांक उत्तर पुस्तिका में प्रत्येक प्रश्न संख्या के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो यहाँ पर देखिए आपको एक चित्र बना है, तो इसमें भी वही चित्र रहेगा, मतलब वह भाग गायब है, इसमें से आपको ढूंढना है A B C, A B C और डी में से। तो इन चारों भागों में से आपको ढूंढना है वह आकृति जो कि इसको पूरा कर दें। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर जो सत्रह का सही होगा वह हमारा यहाँ पर ये बी वाला सही होगा, ये बी वाला इसको पूरा कर देगा। देखिए आप इसको थोड़ा सा समझेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये जो पाही है ये सटेगा आपस में, देखिए जैसे यहाँ पर सटा है ना ऊपर में, वो उसी प्रकार से ये भी सटेगा। यहाँ पर ये जो बी वाला है बिल्कुल सही है। और 18 वाले प्रश्न की अगर हम बात करते हैं तो देखिए इसका हमारा सही होगा ये ए वाला, ठीक है, ए वाला सही होगा, बाकी सब ये सब डिफरेंस है, इससे अलग अलग है, अलग है। और अपने उन्नीसवें वाले प्रश्न की तरफ चलते हैं अब हम। तो यहाँ पर आ गया हमारा प्रश्न नंबर 19। तो इसका भी देखिए जो सही होगा वह हमारा बी वाला होगा। चलिए चलते हैं अपने प्रश्न नंबर 20 की तरफ। और प्रश्न नंबर हमारा आता है अब 20। तो यहाँ पर देखिए इसका जो सही है वो हमारा ए वाला सही है, ठीक है। इसमें जब आप इसको लगाएंगे तो ये पूर्ण हो जाएगा आकृति, ये पूर्णतः बन जाएगा, यह इसमें फिट होगा। I hope कि आपको ये भी अध्याय समझ में आ चुका होगा। खंड पांचवें का अध्याय। चलते हैं अपने खंड छठे के अध्याय पर। सो स्टूडेंट, यहाँ पर हम खंड छठवें की तरफ अब हम आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसके प्रश्नों को पहले हम पढ़ लेते हैं, फिर इसको हम हल करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, निर्देश प्रश्न 21 से 24 तक, प्रश्न आपका 21 से यहाँ पर है और ये 24 तक प्रश्न है। <clears throat> प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर एक समस्या आकृति दी गई है और दाईं ओर चार उत्तर आकृतियाँ। ये आपकी समस्या आकृति हो गई, ये आपकी चार उत्तर आकृतियाँ हो गई। ए बी सी और डी दी गई है। उस उत्तर आकृति को चुनिए जिस, जिसमें समस्या आकृति छिपी हुई निहित है। मतलब ये आकृति आपको ढूंढनी है इन सभी आकृतियों में से किसमें छिपी हुई है, ऐसी आकृति किन, किन में छुपी हुई है, ठीक है, वही आपको ढूंढनी है। ये भी देखिए आपका एकदम बिल्कुल से सरल अध्याय होने वाला है। तो चलिए हम इसको अब ढूंढते हैं। I hope कि आपको ये प्रश्न समझ में आ चुका होगा। अब हम इसको ढूंढते हैं, बस और कुछ भी नहीं करना है। चलिए इसको हम ढूंढते हैं। तो इसे आप जब ध्यान से देखेंगे, इसको जब आप ध्यान से देखेंगे तो ये आकृति सभी में किसी में न किसी में छुपी हुई है, बस वह आपको ढूंढनी है। तो यह आकृति देखिए ए में छुपी हुई है, क्या आपको दिख रहा है? यहाँ देखिए, यहाँ से आया है, ऐसे आया है, ऐसे आया है और ये ऐसे मुड़ा है यहाँ पर, ठीक। ये क्लियर हो गया आपका। प्रश्न नंबर 21 का जो है ए वाला सही है, ये आपका क्लियर हो गया। चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर 22 में, यानी 22 में चलते हैं। ये आकृति किनमें छुपी हुई है?
ये देखिए समझेंगे तब आपको समझ में आएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। ये आकृति आपको किसमें दिख रही है? ये आकृति आपको किसमें दिख रही है? क्या आपको बी में दिख रही है? हाँ या ना? बी में दिख रही है कि नहीं दिख रही है? कुछ लोगों को तो नहीं भी दिख रही होगी। तो देखिए यहाँ पर ये जो आकृति है वह बी में है, बी में है, आपको दिखा। तो देखिए यहाँ पर ये आपको आगे वाला भाग दिखा, ठीक, इतना आपका हुआ। अब आपका यहाँ से देखिए गया है, यहाँ से गया है, इतना आपको समझ में आया। अब उसके बाद सीधा गया है, सीधा गया है, ये भी आपको समझ में आया। अब यहाँ पर देखिए ऐसे आया है और ऐसे आया है। ये थोड़ा सा कठिन है, लेकिन आपको ये समझेंगे तभी समझ में पाएंगे। ये थोड़ा सा देखिए कठिन है, बहुत वैसे जो इंटेलिजेंट छात्र हैं उन्हीं को समझ में आएगा। ये जो हमने अभी बताया है कि यहाँ से ऐसे आया है, ऐसे आया है, वो इंटेलिजेंट छात्र ही पहचान पाएंगे। ये जो ऊपर वाला है उस पर ध्यान मत दीजिए आप। देखिए यहाँ से ऐसे गया है, यहाँ से भी ऐसे गया है, एक ऐसे गया है और एक ऐसे गया है। बीच में गैप है तो मतलब यहाँ पर पाई खींच दिया गया है, तो आपको पाई से मतलब नहीं है। फिर एक यहाँ आया है, देखिए दिखा ना आपको अभी, अभी आपको देखिए समझ में आ चुका होगा। जो इंटेलिजेंट छात्र रहे होंगे वह ऐसे ही समझ लेंगे, ऊपर या ऊपर ऊपर ही देख लेंगे, बता देंगे कि किसमें छुपी हुई है आकृति। चलिए चलते हैं अब अपने प्रश्न नंबर 23 की तरफ। तो यहाँ पर देखिए अब आ जाता है हमारा प्रश्न नंबर 23। 23 24 भी देखिए सरल है, सरल ही है, बस इसको आपको थोड़ा सा समझना होगा। तो ये बताइए कि आप ये वाली आकृति जो छुपी है किसमें छुपी हुई है। प्रश्न नंबर जो है हमारा 23 है। तो 23 का जो आकृति छुपा है वह सी में छुपा है, वह सी में छिपी हुई है। देखिए यहाँ से ऐसे गया है, ऐसे आया है, फिर थोड़ा सा ऐसे आया है, फिर ऐसे मुड़ गया है यहाँ तक। ये देखिए छुपी हुई है, बाकी किसी में नहीं है। आप जैसे चाहे वैसे ढूंढ लें, नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। और अब हमारा प्रश्न नंबर ये है 24, 24। तो इसकी जो ये जो चित्र बना है 24 का, वह किस में है? तो देखिए सी में है, वह, वह सी में है। आप अगर ढूंढेंगे तो आपको मिलेगा, नहीं ढूंढेंगे तो आपको नहीं मिलेगा। समझ गए आप? तो इसमें आप ढूंढिए और समझिए इसको, वीडियो रोक करके आप इसको अच्छे से समझिए। चलिए चलते हैं अपने खंड नंबर हम सातवें की तरफ।
सो स्टूडेंट, अब हम आ चुके हैं अपने खंड सातवें में। तो ये भी देखिए खंड थोड़ा सा कठिन हो सकता है, जो इंटेलिजेंट छात्र रहेंगे वो तो बस खाली देख करके ऐसे ही पता लगा लेंगे वो, ठीक है। चलिए इसको हम समझते हैं, प्रश्न को पढ़ लेते हैं सबसे पहले। तो यहाँ पर लिखा है निर्देश, प्रश्न 25 से 28 तक। चलिए प्रश्न 25 से 28 तक यहाँ पर दिया गया है। तो यहाँ पर 25 है, 25, 26, 27 ऐसे करते करते 28 तक है। 25 से 28 तक चार प्रश्न आपको दिए रहेंगे। प्रत्येक प्रश्न में बाईं ओर समस्या आकृति दर्शाया गया है। कागज के टुकड़ों को मोड़कर छिद्रित किया गया है और दाईं ओर आकृतियां ए, बी, सी और डी दी गई हैं। समस्या आकृति, उत्तर आकृति आपको ए बी सी डी करके दी गई है। उस आकृति का चयन कीजिए जो दर्शाती हो कि कागज के खुलने पर वह किस प्रकार दिखेगी। सही उत्तर चुनकर संकलन उत्तर पुस्तिका में हर प्रश्न के आगे दिए गए सही क्रमांक वाले गोले को काला करके उत्तर दें। तो ये आपकी समस्या आकृति हो गई, ये आपकी उत्तर आकृति हो गई। तो ये आपका कागज का टुकड़ा है, मोड़ है, ठीक है। तो प्रश्न नंबर है आपका ये पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। तो इसका जो सही होगा वह बी वाला सही होगा। ये देखिए कठिन सिलेबस है, यही थोड़ा सा कठिन है। जो छात्र नहीं पढ़े हैं ना उनके लिए ये बहुत कठिन है, जो पढ़े होंगे उनके लिए थोड़ा सा कठिन है। देखिए अब यहाँ पर ये कागज़ मान लीजिए खुला है, अब ये देखिए मोड़ दिया गया है, अब इसको एक और भाग में मोड़ दिया गया है, अब इसको ये और भाग में मोड़ दिया गया है, ठीक। इतना आपको समझ में आ गया। तो ये कितने भागों में मोड़ा गया है कागज़, वही आपको इसमें दर्शाना है। ये जो मोड़ा गया है, ठीक है, कितने भागों में मोड़ा गया है और उसमें बिंदु कितने बनेंगे, समझ रहे हैं आप। मतलब बीच वाला जो है हिस्सा वह कितनी बार, देखिए ये थोड़ा सा कठिन है, अगर आप दिमाग से समझेंगे तो यहाँ पर ये देखिए बी वाला सही है, हम आपको समझा दे रहे हैं। यहाँ पर प्रश्न नंबर 25 का देखिए यहाँ पर ये बी वाला आपका सही है, समझ लीजिए इसको थोड़ा सा आप अच्छे से। चलिए 26 की तरफ अब हम चलते हैं। तो यहाँ पर 26 का, 26 का भी देखिए यहाँ पर सी वाला सही है, ठीक है। और अगर हम 27 की बात करें तो 27 का देखिए 27 का भी जो सही है वह सी वाला सही है। अगर हम 28 की बात करें तो प्रश्न नंबर 28 का भी हमारा कौन सा सही है, बी वाला सही है। I hope कि आपको प्रश्न नंबर 28 भी क्लियर हो गया होगा। चलिए चलते हैं अपने प्रश्न नंबर अब 29 की तरफ। सो स्टूडेंट, अब हम आ चुके हैं अपने खंड आठवें की तरफ। तो देखिए वीडियो, वीडियो काफ़ी ही लंबा हो रहा है, तो इसके लिए अब हम थोड़ा सा आपको फास्टली तरीके से लेकर चलेंगे जिससे कि आपका ये अध्याय क्लियर हो जाए, ताकि और आगे भी आप पढ़ाई कर सकें। तो चलिए इसको हम क्लियर कर देते हैं। तो यहाँ पर आपका प्रश्न नंबर 29 है, तो देखिए हम आपको बताते चलेंगे और इसका आंसर हल डायरेक्ट करवाते चलेंगे। तो 29 का जो सही होगा वह डी वाला सही होगा। और अगर हम 30 की बात करें तो 30 का भी जो आपका सही होगा वह डी वाला सही होगा। अगर हम 31 की बात करें तो इक्कीस, 31 का आपका बारा जो सही होगा जो सी वाला होगा। और अगर हम प्रश्न नंबर 32 की बात करें 32 की, तो यहाँ पर इसका देखिए सी वाला सही होगा। चलिए चलते हैं प्रश्न नंबर अब खंड अपने 10वें की तरफ, यानी लास्ट यहाँ पर नौवें खंड की तरफ, आठवें के बाद नौवें खंड की तरफ। तो यहाँ पर यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर 33, तो इसका जो सही होगा वह ए वाला सही होगा। और अगर हम 34 की बात करें तो प्रश्न नंबर 34 का जो सही होगा वह हमारा यहाँ पर ये सी वाला सही होगा। चलते हैं अपने प्रश्न नंबर 35 की तरफ। चलिए अब हम आ चुके हैं अपने प्रश्न नंबर 35 की तरफ। तो यहाँ पर देखिए 35 का जो हमारा सही होगा पैंतीसवें का, वह बी वाला सही होगा। और प्रश्न नंबर अगर हम 36 की बात करें तो यहाँ पर इसका देखिए जो सही होगा वह ए वाला सही होगा। और चलते हैं अपने प्रश्न नंबर अब 37 की तरफ। यहाँ पर खंड 10वें की तरफ, यानी लास्ट प्रश्न की तरफ, लास्ट वाले खंड की तरफ। तो यहाँ पर भी देखिए आपको एक ऐसी, मतलब इसका ये पैटर्न पूरा करना है आपको, ठीक है। तो इसमें क्या है कि एक फिगर बना है, अगर ये मिलकर और वो मिलकर बनेगा तो मतलब पूरा आकृति बनेगा, ठीक है। तो जैसा कि आप इस आकृति को देख रहे हैं तो इसमें कौन सी आकृति फिट होगी, वही आपको मतलब ऐसे ही आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर देखिए प्रश्न नंबर जो हमारा 37 है, तो इसका सही होगा वह सी वाला सही होगा। और प्रश्न नंबर 38 की हम बात करें तो 38 का ए सही होगा। प्रश्न नंबर अगर 39 की बात करें तो 39 का हमारा ए सही होगा। और लास्ट प्रश्न की अगर हम बात करें तो लास्ट का भी देखिए हमारा ए वाला सही होगा। I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा वीडियो। तो ये वीडियो काफ़ी ही लंबा था और आप सब जो है कि अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, नवोदयविद्यालय की तैयारी करते रहिए। चलिए गुड बाय।